rss chief mohan bhagwat ji ने कहा है कि जातियां भगवान ने नहीं बनाई। बिल्कुल सही बात है। वर्ण, जाति और कास्ट ये तीनों अलग अलग चीजें हैं। हमारी वैदिक परंपरा में वर्ण है। गीता के 4.13 वर्स में कृष्ण कहते हैं चतुर्वर्ण्य मया सिस्टम, जो चार वर्ण है, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र, ये मैंने बनाए हैं। गुना कर्म विभागशा, गुण और कर्म के आधार पर इनका विभाजन किया गया है। जैसे एक कंपनी में फाइनेंस होता है, ऑपरेशन होता है, एचआर होता है, डेवलपर्स होते हैं, सबको अपनी अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी पता है, डिवीजन है ताकि कंपनी ठीक से काम कर सके। इसी तरह गीता के 18 चैप्टर में कृष्ण डिटेल में बताते हैं कि ब्राह्मण की, क्षत्रिय की, वैश्य की, शूद्र की क्या क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज हैं। अगर हर एक जना अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी ठीक से करे तो ये समाज ठीक से बढ़ सकता है। गीता में कृष्ण बोल रहे हैं अहम बीज प्रतापिता, मैं तुम सबका पिता हूं। आप खुद सोचिए, क्या एक पिता अपने बच्चों में भेदभाव कर सकता है कि ये ऊपर है ये नीचे है? It doesn't make any sense. अब इन वर्णों से धीरे धीरे कैसे जातियां बन गई, कैसे उपजातियां बन गई, और उसके बाद कैसे जो यूरोपियन कंसेप्ट है कास्ट का, कैसे इनके ऊपर लाद दिया गया, ये एक डिटेल टॉपिक है, सेपरेट टॉपिक है। शिष्टाश्रम के डिवोटीज ने बहुत अच्छी इसके ऊपर वीडियोस बनाई हैं, उसका लिंक मैं फर्स्ट कमेंट में दे दूंगा। हरे कृष्णा।